डियर स्टूडेंट्स, मैं doctor Hemu Choudhary, associate professor, department of zoology, government girls college, Magra Punjla, Jodhpur. आज की B.Sc पार्ट थर्ड जूलॉजी की क्लास में आप सभी का स्वागत करती हूँ। हम पढ़ रहे थे paper first animal physiology and biochemistry और इसके first unit physiology of digestion में हम अभी तक पढ़ चुके हैं डेवलपमेंट ऑफ टीथ के बारे में, types of teeth, tongue and alimentary canal के पार्ट्स के बारे में। आज हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं histology ऑफ alimentary canal के बारे में। तो जैसा कि यहाँ पर चित्र में दिखाया गया है कि माउथ जो है, आ, इसका अगला भाग हार्ड पैलेट से बना है और इसोफेगस से लेकर के रेक्टम तक वाला भाग जो है वो सॉफ्ट पैलेट से बना हुआ है। माउथ का अगला पार्ट जो है वो एक्टोडर्म से बना है और एनस वाला भाग जो है वो एक्टोडर्म से बना है और बीच वाला पूरा भाग जो है alimentary canal का वो एंडोडर्म से बना है। तो इस प्रकार से इसकी उत्पत्ति एक्टो एंडोडर्मल होती है। यहाँ पर alimentary canal के डिफरेंट पार्ट्स की बाहरी स्तर का टीएस दिखाया गया है, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे बाहर वाले स्तर को, alimentary canal के सबसे बाहर वाले स्तर को ट्यूनिका एडवेंसिया या सीरोसा लेयर कहते हैं। इसोफेगस के अतिरिक्त शेष आहार नाल का बाहरी स्तर विस्ट्रल पेरिटोनियम का बना होता है, जिसको सीरोसा कहते हैं, और इसोफेगस का स्तर ट्यूनिका एडवेंसिया कहलाता है, जो वाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यूज का बना होता है। तो यहाँ पर आप देखिए एफ ए डी लिखा है, इसका मतलब है यह किसका बना हुआ है, आ, यह स्तर जो है ट्यूनिका एडवेंसिया का बना हुआ है, क्योंकि यह फाइब्रस है, वाइट कनेक्टिव टिश्यूज का बना हुआ है, और बाकी सभी में इस परत को सीरोसा कहते हैं। नेक्स्ट है histology ऑफ स्टमक। स्टमक को देखें तो इसमें मसल लेयर्स जो है वो उपस्थित है और यह ट्यूनिका एडवेंसिया छह स्तर के भीतरी भाग की तरफ स्थित होती है। यह स्तर दो प्रकार की पेशियों से बना हुआ होता है। इसमें बाहरी पेशियां अनुदैर्ध्य यानी लॉन्गिट्यूडिनल मसल्स होती है और भीतर की तरफ वर्तुल यानी सर्कुलर मसल्स उपस्थित होती है। आमाशय में ऑब्लिक मसल्स का एक अतिरिक्त स्तर भी पाया जाता है। तो सबसे बाहर की तरफ ये होती है लॉन्गिट्यूडिनल, इसके अंदर की तरफ सर्कुलर और सबसे अंदर की तरफ ऑब्लिक मसल्स पाई जाती है। तो सबसे मोटा पेशी स्तर आमाशय में पाया जाता है, जैसा कि यहाँ पर चित्र में दिखाया गया है। आ, बाकी में ऑब्लिक मसल्स एब्सेंट है, लेकिन स्टोमक में ऑब्लिक मसल्स भी पाई जाती है। तो इस प्रकार से सबसे थिक मस्कुलर लेयर जो है वो स्टोमक में पाई जाती है। क्योंकि सबसे अधिक और तीव्र क्रमाकुंचन तरंग गतियां आमाशय में पाई जाती है और सबसे कम पेशियां रेक्टम में पाई जाती है। सबसे कम क्रमाकुंचन तरंग गतियां रेक्टम में पाई जाती है, इसके कारण वहां पर मसल्स भी कम पाई जाती है। तो स्टमक में पेरिस्टेलसिस मूवमेंट सबसे अधिक होता है, इसके कारण यह इसमें सबसे थिक मस्कुलर लेयर पाई जाती है। सब म्यूकोसा या अध्यश्लेष्मिका यह पेशी स्तर के नीचे पाया जाता है और लूज कनेक्टिव टिश्यूज का बना होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें बीच वाला भाग है जहां पर कि ब्लड वेसल्स और नर्व फाइबर्स आदि उपस्थित हैं। तो यह लूज कनेक्टिव टिश्यूज से बना है और मसल लेयर्स के अंदर की तरफ पाया जाता है। सब म्यूकोसा में जैसा कि अभी मैंने बताया था, blood vessels, nerve, lymph vessels और श्लेष्मिक कोशिकाएं पाई जाती है। इसके नीचे है श्लेष्मिका लेयर। यह सबसे भीतरी भाग है और यह तीन भागों में विभेदित होता है। इसका सबसे बाहरी भाग जो है वो म्यूकोसा मस्कुलरिस कहलाता है। सबसे बाहर वाला भाग जो है वो म्यूकोसा मस्कुलरिस कहलाता है। यह भाग लॉन्गिट्यूडिनल एंड सर्कुलर मसल्स का बना होता है, लेकिन यह पेशियां अवशेषी या वेस्टिजियल होती है। ये आहार नाल के वलनों को सपोर्ट देती है, यानी फोल्ड्स को सपोर्ट देने का काम करती है। मध्य भाग, यह भाग जालिकावत संयोजी ऊतकों का यानी रेटिकुलेट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यूज का बना होता है और लेमिना प्रोप्रिया कहलाता है। जैसा कि यहाँ पर चित्र में दिखाया गया है, लेमिना प्रोप्रिया वाला भाग।
यह सबसे भीतरी भाग जो है वो म्यूकोसल लेयर या श्लेष्मिक स्तर कहलाता है। यह स्तर आहार नाल की गुहा का अस्तर बनाती है। तो इस प्रकार से सबसे अंदर वाले भाग को जो है म्यूकोसल लेयर कहते हैं, जो कि आहार नाल के अंदर की तरफ वाला भाग या श्लेष्मिक लेयर बनाती है। इसोफेगस के अतिरिक्त शेष आहार नाल में यह स्तर एक परत मोटा होता है। तो इसका म्यूकोसल लेयर वाला जो स्तर है यह इसोफेगस को छोड़ दें तो सभी में यह स्तर जो है वो कंपैरेटिवली एक परत मोटा होता है, जो स्तंभाकार यानी कॉलमनर श्लेष्मा उपकला का बना हुआ होता है। तो यह कॉलमनर म्यूकोसल एपिथेलियम का बना हुआ होता है और इसोफेगस में यह स्तर स्तरित शल्काकार उपकला का बना होता है, यानी स्ट्रेटिफाइड स्क्वामस एपिथेलियम का बना हुआ होता है। यह स्तर ही आहार नाल में उभार बनाते हैं। इसोफेगस के उभार अल्प विकसित होते हैं क्योंकि यहाँ पर यह स्तर एब्सेंट होता है। तो जैसा कि देखो आप चित्र में दिखाया गया है, यहाँ पर जो म्यूकोसल लेयर है, श्लेष्मिक परत है, वो यहाँ पर कम विकसित है इसोफेगस में, इसके कारण यहाँ के फोल्ड्स जो है वो कम विकसित है। आमाशय के उभार अंगुली की भांति होते हैं। आमाशय के उभार जो है वो फिंगर लाइक्स है और छोटी आंत में ये उभार आगे की तरफ से कोन शेप्ड हो जाते हैं, जिनको रसांकुर या माइक्रोविलाई कहते हैं। माइक्रोविलाई के आधारी भाग में, इसके बेसल पार्ट में छोटी-छोटी रिजेज पाई जाती हैं, दरारें पाई जाती हैं, जिनको क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकोल यानी कि लिबरकुल की दरारें कहते हैं। यहाँ पर ड्यूडिनम, ड्यूडिनम के माइक्रोविलाई छोटे तथा मोटे होते हैं, जबकि मध्य आंत्र और यानी मिड इंटेस्टाइन और इसका शेष भाग जो है उसके माइक्रोविलाई नुकीले पाए जाते हैं। जिजनम और इलियम वाले भाग के माइक्रोविलाई जो है वो आगे की तरफ से नुकीले होते हैं, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है।
ब्रूनर्स ग्लैंड्स, यह बहुकोशिकीय यानी मल्टीसेलुलर और गोलाकार ग्रंथियाँ हैं जो ग्रहणी के सब म्यूकोसा में पाई जाती है। तो ब्रूनर्स ग्लैंड्स जो है यह ड्यूडिनम के सब म्यूकोसा वाले भाग में उपस्थित है, मल्टीसेलुलर है और गोलाकार ग्रंथियाँ है। ये महीन नलिकाओं के द्वारा लिबरकुल की दरारों में यानी क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुल में खुलती है और इनके द्वारा क्षारीय जल का सिक्रीशन किया जाता है। सेकंड है पिनेथ सेल्स। पिनेथ सेल्स यह एक कोशिकीय ग्रंथियाँ होती है और यह जिजनम के लिबरकुल की दरारों के श्लेष्मिक स्तर में पाई जाती है। इनके द्वारा भी क्षारीय एंजाइम का सिक्रीशन होता है। यह एंजाइम ब्रूनर्स ग्लैंड्स के क्षारीय जल के साथ मिलकर के आंत्रीय रस या इंटेस्टाइनल जूस बनाते हैं, जिसे सक्कस एंट्रिकस भी कहते हैं। थर्ड है पेयर पैचेज। ये छोटी छोटी लसिका की गांठें होती हैं जो छोटी आंत के म्यूकोसा में पाई जाती हैं और इन्हें इंटेस्टाइनल टांसिल भी कहते हैं। सबसे अधिक इंटेस्टाइनल टांसिल इलियम में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर इलियम में पेयर पैचेस दिखाए गए हैं। नर्व डिस्ट्रीब्यूशन, आहारनाल की पेशियों को ऑटोनोमस नर्व वितरित होती है और यहाँ पर तंत्रिकाएँ दो जाल स्तरों के रूप में, दो नेटवर्क के रूप में पाई जाती है। पहला जो है जिसको ओबेक्स नर्व प्लेक्सस कहते हैं, यह लॉन्गिट्यूडिनल एंड सर्कुलर मसल्स के बीच में पाया जाता है, जैसा कि यहाँ पर चित्र में दिखाया गया है। ओबेक्स जो कि लॉन्गिट्यूडिनल एंड सर्कुलर मसल्स के बीच में उपस्थित है। सेकंड है मीजनर्स नर्व प्लेक्सस। यह नेटवर्क सर्कुलर एंड श्लेष्मिका के बीच में पाया जाता है और आमाशय में यह स्तर सर्कुलर एंड ऑब्लिक मसल्स के बीच में पाया जाता है। इसके अलावा आमाशय में कुछ और ग्लैंड सेल्स पाई जाती है, जैसे चषक कोशिकाएँ।
या गोबलेट सेल्स पाई जाती है आमाशय में, जो कि एक कोशिकीय होती है और श्लेष्मक ग्रंथियाँ होती है। इनके द्वारा श्लेष्मा का सिक्रीशन किया जाता है। इसके अलावा पेराइटल सेल्स या ऑक्सिंटिक सेल्स होती है, जो कि एचसीएल का सिक्रीशन करती है। चीफ सेल्स या जाइमोजन या पेप्टिक सेल्स होती है। ये कोशिकाएँ पेप्सिनोजन, प्रोरेनिन और पेप का सिक्रीशन करती है। जी सेल्स होती है जो गैस्ट्रिन का सिक्रीशन, गैस्ट्रिन हार्मोन का सिक्रीशन करती है। एच सेल्स होती है जो हिस्टामिन का सिक्रीशन करती है। इसी प्रकार से इंट्रिंसिक कैस्टल फैक्टर, आंतरिक कैसल कारक, यह कारक पेराइटल सेल से भी स्रावित होते हैं और यह कारक बी ट्वेल्व विटामिन के अवशोषण में सहायता करता है। इस कारक की कमी से पर्नीशियस एनीमिया रोग हो जाता है और इस एनीमिया में आरबीसी का मैच्योरेशन नहीं होता है। इसके अलावा एंट्रोसाइट सेल्स, ये कोशिकाएँ ड्यूडिनम में पाई जाती हैं और इनके द्वारा जल और लवणों का यानी साल्ट का सिक्रीशन होता है, जो कि इंटेस्टाइनल जूस का घटक बनाते हैं। तो इस प्रकार से अभी हमने histology of human alimentary canal के बारे में पढ़ा है। कल हम पढ़ेंगे different digestive glands in human alimentary canal के बारे में। Thank you, thank you very much.